तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड और इसके आगे, और क्वेश्चन नंबर टू तक हम लोग पिछले वीडियोज में सॉल्व कर लिए थे और उस वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आ तो फिर आप आई बटन को क्लिक कीजिए, यहाँ से भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। ओके, तो चलिए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड कहता है insert three rational numbers between four upon thirteen and one upon thirteen, और इस तरह से और भी नंबर्स हैं, मैंने पहले क्वेश्चंस को यहाँ पे लिया हुआ है। तो सेकंड नंबर क्वेश्चन में हमने क्या देखा, आ, जो दो नंबर्स दिए हुए थे ना, टू नंबर्स, उसमें से उसके बीच में हम लोग आ, एक Rational Number को निकाले थे और इसके लिए हमने क्या किया था, दोनों Rational Number को ऐड किया था और टू से डिवाइड किया था, तो हमारा जो आ, उसके बीच का Rational Number है वो हमको मिल गया था। अब यहाँ पे हमको क्या करना है ना, थ्री Rational Numbers निकालने हैं। तो हम कैसे निकालेंगे, आइए हम देख लें यहाँ पर। तो पहले हम क्या करेंगे ना, ये जो हमारे दो नंबर्स दिए हुए हैं, हम दोनों के बीच में पहले एक Rational Number को निकालेंगे और इसके लिए हम वही मेथड यूज करेंगे जो हमने क्वेश्चन नंबर टू पे किया। तो अभी हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे फोर अपॉन थर्टीन और इसमें ऐड करेंगे वन अपॉन थर्टीन को, और जो आएगा रिजल्ट उसको हम डिवाइड कर लेंगे टू से, ठीक है। तो देखिए हमको ये क्या मिलता है, अभी थर्टीन और थर्टीन का एलसीएम हमको थर्टीन मिल जाएगा और यहाँ पे न्यूमरेटर में कोई चेंज नहीं हुआ चूँकि एलसीएम हमारे सेम है। तो वन प्लस फोर हम लिखेंगे और इसको हम डिवाइड करेंगे टू से। अगला स्टेप हमारे पास क्या होगा, ये हो जाएगा five, one plus one plus four five और ये थर्टीन नीचे, और ये डिवाइड को हमने मल्टीप्लाई में किया और इसका ले लिया रेसिप्रोकल, तो वन अपॉन टू हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे कुछ भी कैंसिल आउट नहीं होगा, तो हमारे पास क्या आ गया, one into five that is five और thirteen into two that is twenty six. Okay, तो ये हमारा पहला नंबर हो जाता है। ओके, ये हमने देख लिया। तो हम कुछ इस तरह से समझ लें कि मान लीजिए कि हमारा एक नंबर लाइन है, ये हमारा क्या है, एक नंबर लाइन है और यहाँ पर हमारा लाई करता है वन अपॉन थर्टीन लाई करता है। ओके, और इस प्लेस में हमारे पास लाई करता है one upon four upon thirteen. तो इसके बीच में हमारा एक नंबर आ गया, क्या आ गया हमारे पास, आ गया फाइव अपॉन ट्वेंटी सिक्स। ये नंबर हमको यहाँ पे बीच में मिल गया जो कि इन दोनों के बीच में है। अब हमको यहाँ पे थ्री Rational Number निकालने हैं इसके बीच में, यानी ये नंबर और इस नंबर के बीच में थ्री निकालने हैं। तो मैंने पहला तो निकाल लिया, अब हम दूसरा कैसे निकालेंगे, हम क्या करेंगे, एक बार वन अपॉन थर्टीन और फाइव अपॉन ट्वेंटी सिक्स के बीच में एक नंबर निकालेंगे। ओके, और फिर हम क्या करेंगे, ये हमारे पास है फोर अपॉन थर्टीन और फाइव अपॉन ट्वेंटी सिक्स, इसके बीच में एक नंबर निकालेंगे। ओके, तो इस तरह से हमारे पास वन, टू और थ्री हमको थ्री नंबर्स मिल जाएंगे। तो अभी हमारा पहला स्टेप हो चुका है, हमने इन दोनों के बीच में एक Rational Number को निकाल लिया। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा Rational Number निकला है ये बीच में है। ओके, तो इस Rational Number को और हमारे पास जो अगला है फोर अपॉन थर्टीन, इसके बीच निकालते हैं। तो इसके बीच निकालने के लिए दोनों को हम ऐड करेंगे, टू से डिवाइड कर देंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे Rational Number between five upon twenty six and four upon thirteen. Okay, और हम यहाँ पे निकालते हैं। आइए, Rational Number between four upon thirteen and हमने अभी जो निकाला है फाइव अपॉन ट्वेंटी सिक्स, ये हमारा बीच में है, तो इन दोनों के बीच में हम निकालेंगे, यहाँ पे हमको मिल जाएगा। तो ये हमको क्या आता है, देखिए हम यहाँ पे लिखते हैं फोर अपॉन थर्टीन और इसको हम ऐड किए फाइव अपॉन ट्वेंटी सिक्स में और हम इसको डिवाइड करेंगे टू से, तो हमको ये मिल जाएगा ट्वेंटी सिक्स और थर्टीन का एलसीएम तो ट्वेंटी सिक्स ही आएगा, और यहाँ पर थर्टीन से डिवाइड किए तो टू मिल जाता है, तो टू से फोर को मल्टीप्लाई किए एट और यहाँ पर हमको फाइव मिलेगा। ठीक है, और यहाँ पे हमने टू से इसको कर लिया डिवीजन। चलिए नेक्स्ट हमको क्या मिल गया, एट प्लस फाइव हो गया thirteen, thirteen divide by twenty six, और ये डिवाइड को हमने मल्टीप्लाई में चेंज कर लिया, इसका हम लेंगे रेसिप्रोकल। तो ये हमको क्या देगा, आप देखिए कुछ डिवाइड होने वाला है नहीं, तो थर्टीन वन जा थर्टीन मेरा रहेगा यहाँ पर, और ये ट्वेंटी सिक्स इंटू टू क्या हो गया फिफ्टी टू। तो ये हमारा हो गया दूसरा Rational Number, ये हमारा था पहला Rational Number. तो यहाँ पे हमको मिल गया Rational Number. ओके, अब हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे निकालते हैं। ओके, तो इस प्लेस पे निकालने के लिए हम फिर से इसको लेंगे और इसको लेंगे। तो हम लिखते हैं यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप। तो हम यहाँ पे नोट करते हैं Rational Number between one upon thirteen and five upon twenty six. Okay, तो हमारा ये क्या होगा देखिएगा, हम यहाँ पे लिखेंगे वन अपॉन थर्टीन और हम यहाँ पे प्लस किए फाइव अपॉन ट्वेंटी सिक्स और हम इसको डिवाइड कर लेंगे किसके, टू से डिवाइड कर लेंगे। तो हमको ये क्या होगा, फिर से एलसीएम हमको मिल जाएगा ट्वेंटी सिक्स, यहाँ टू से डिवाइड किए तो थर्टीन से डिवाइड किए ट्वेंटी सिक्स को टू मिल गया, टू से वन को मल्टीप्लाई किए तो यहाँ पे टू मिल गया, ट्वेंटी सिक्स ये हमको फाइव ही देगा, और हम यहाँ पे कर लेते हैं इसका रेसिप्रोकल। तो अभी देखिए हमको ये क्या मिलता है, ये हमको मिलता है सेवन अपॉन ट्वेंटी सिक्स और यहाँ पे वन अपॉन टू। तो इसको हम मल्टीप्लाई कर लें तो हमको क्या मिलता है, सेवन अपॉन ट्वेंटी सिक्स को आप टू से मल्टीप्लाई कीजिए तो ये होता है फिफ्टी टू। ओके, इस तरह से हमने क्या किया ना, थ्री Rational Number को निकाल लिया। ये हमारा हो गया एक, ये हमारा हो गया दूसरा और ये हमारा हो गया तीसरा। ये हमारा कैंसिल होगा, आप किसको कैंसिल कर लीजिए वन अपॉन फोर, तो ये हो जाता है वन अपॉन फोर। ठीक है, तो हमारे पास थ्री Rational Number आ चुके हैं, हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं।
हम यहाँ पे नोट करेंगे रिक्वायर्ड Rational Numbers आर। पहला हो गया फाइव अपॉन ट्वेंटी सिक्स, कोई भी आप लिख सकते हैं, फर्स्ट सेकंड इससे दिक्कत नहीं है। ओके, दूसरा हो गया वन अपॉन फोर एंड, uh, तीसरा हो गया हमारे पास सेवन अपॉन फिफ्टी टू। तो इस तरह से हम इस क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं। तो उसी तरह से हम यहाँ पर भी करने वाले हैं। Rational Number पहले निकालते हैं, इसके बीच में माइनस सेवन अपॉन टेन और इलेवन अपॉन टेन के बीच में हम दोनों को क्या कर लेते हैं ना, ऐड कर लेते हैं और टू से कर लेंगे डिवाइड। चलिए ऐड किए और डिवाइड किए टू से, तो हमको ये क्या देता है, देखिए यहाँ पे तो एलसीएम हमको सेम मिलने वाला है, तो नोमिनेटर में कोई भी चेंज नहीं होगा क्योंकि एलसीएम सेम है, और यहाँ पर हम इसको डिवाइड में टू रखेंगे। नेक्स्ट स्टेप में क्या होने वाला है, यहाँ पे माइनस सेवन और प्लस इलेवन दोनों में डिफरेंस लेना पड़ेगा क्योंकि साइन अलग-अलग है। तो डिफरेंस हमारा क्या आएगा फोर का, और यहाँ पे हमने लिया टेन, और ये म-, डिवाइड को मैंने मल्टीप्लाई में चेंज किया और इसका रेसिप्रोकल किया तो वन अपॉन टू। यहाँ से कैंसिल हो रहा है टू वन जा टू और टू टू जा फोर। हमको ये क्या देगा, ये हमको देगा टू अपॉन, अच्छा फिर से कैंसिल होगा ना, यस ये हमारा कैंसिल होगा टू से, फिर यहाँ पे टेन, तो टू वन जा टू और टू फाइव जा टेन, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये हमको मिल जाएगा वन अपॉन फाइव। ठीक है, ये हमारा हो गया पहला Rational Number. अब हम आते हैं सेकेंड Rational Number। फिर से हम क्या करेंगे, ये जो हमारा आंसर आया इसके बीच और हम दोनों में से किसी एक के बीच ले लेंगे। ठीक है, तो अभी हम इसके साथ लेते हैं माइनस सेवन अपॉन टेन। ओके, आप इसके साथ भी ले सकते हैं, तो लेना तो है दोनों के साथ ही, तो पहले आप किसी एक के साथ ले लीजिए। तो हम यहाँ लेते हैं minus seven upon ten and one upon five. तो हम क्या करेंगे, दोनों को ऐड करेंगे, minus seven upon ten plus one upon five को ऐड किए और इसको हम डिवाइड कर लेते हैं टू से। हर बार सेम प्रोसेस करना है हमको। देखिए टेन और फाइव का एलसीएम क्या होगा, टेन होगा। टेन से टेन को डिवाइड करेंगे वन, वन से माइनस सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस सेवन, फाइव से टेन को डिवाइड करेंगे टू, टू से वन को मल्टीप्लाई करेंगे टू मिलेगा, और यहाँ पे हमारे पास डिवाइड में रहेगा टू। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप में हमारे पास क्या होगा, दोनों का डिफरेंस लेंगे तो ये माइनस सेवन और plus two that is minus five का डिफरेंस आया और इंटू टेन, यहाँ पे डिवाइड में टेन, और ये डिवाइड को हम मल्टीप्लाई में किए फिर से इसका रेसिप्रोकल। यहाँ पे हमारा कैंसिल आउट हो रहा है ना, फाइव वन जा फाइव और फाइव टू जा टेन, तो हमको यहाँ पे क्या मिल गया, one into one that is minus one upon four. ये हमारा दूसरा आंसर आ जाता है। अभी हम लेंगे क्या, ये हमारा ये निकला हुआ एक आंसर हम इसके साथ लेते हैं इसका। ओके, आइए कर लें।
तो हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं rational number between one upon five and eleven upon ten. तो हम क्या करेंगे, हम दोनों को ऐड कर लेते हैं, ओके, और फिर हम टू से कर लेंगे डिवाइड। अगला स्टेप में हमको एलसीएम लेना है, तो एलसीएम तो टेन ही आएगा, तो फाइव टू जा टेन, यहाँ पे टू हमारे पास, ये हमको देगा यहाँ पे इलेवन, और ये डिवाइड को मल्टीप्लाई में किए और इसका रेसिप्रोकल। यहाँ से हमको क्या मिल जाता है, यहाँ से हमको मिल गया thirteen upon ten multiplied by one upon two, तो ये हमको क्या मिल गया थर्टीन अपॉन ट्वेंटी, ओके। तो ये हमारा तीसरा आंसर हो गया। तो हम यहाँ पे लिखेंगे रिक्वायर्ड Rational Numbers आर, हमारा पहला आया था वन अपॉन फाइव, दूसरा आ गया minus one upon four and तीसरा हमने ले लिया थर्टीन अपॉन ट्वेंटी। ये हमारा फाइनल आंसर, ओके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड में भी हम सेम करेंगे और यहाँ पे हम इसको ऐड कर लिए और टू से डिवाइड किए, तो देखिए हमको ये क्या मिलता है। यहाँ पे हमको मिल जाता है एलसीएम तो थ्री मिलेगा, तो हम यहाँ पे अभी एलसीएम को थ्री ले लिए, ओके। और ये नोमेटर में कोई चेंज नहीं होगा, माइनस फोर रहेगा, और ये माइनस और ये, ये माइनस और ये प्लस हमारा मल्टीप्लाई के माइनस देगा, तो माइनस में नाइनटीन हो जाएगा, और यहाँ पे डिवाइड में हमारा क्या है, टू है। तो अभी अगला स्टेप में देखिए दोनों को ऐड कर लेते हैं, क्यों दोनों में सेम साइन है इसलिए ऐड हो जाएगा। ऐड होने के बाद हमको यहाँ पे मिलता है minus twenty three upon three, और ये डिवाइड को मल्टीप्लाई में किए और इसका कर लिए रेसिप्रोकल। तो अब देखिए यहाँ पे कुछ कैंसिल आउट होगा नहीं, तो ये हो गया minus twenty three upon six, ये हो गया हमारा पहला Rational Number. इसी तरह से हम दूसरा और तीसरा भी निकाल लेते हैं। तो अभी हमारा जो आंसर आया हमने उसको लिया और एक नंबर जो हमारे पास है पहला माइनस फोर अपॉन थ्री इसको ले लिया, ओके। इसके बीच निकालना है, तो हम क्या करेंगे minus twenty three upon six लिखेंगे और प्लस करेंगे minus four upon three, okay. और इसको हम डिवाइड करेंगे किससे, टू से डिवाइड करेंगे। देखिए हमारा एलसीएम क्या आएगा, एलसीएम तो हमारा सिक्स आएगा और यहाँ पे, यहाँ पे चेंज नहीं होगा, माइनस ट्वेंटी थ्री ही रहेगा। यहाँ पे माइनस और प्लस हमारा माइनस हो जाएगा। थ्री से सिक्स को डिवाइड किए टू, टू से फोर को मल्टीप्लाई किए एट, ओके। और यहाँ पे हमने इसको चेंज कर लिया मल्टीपल में इसका रेसिप्रोकल। ये हमको क्या मिल गया, दोनों में सेम साइन है तो ऐड करेंगे, ऐड करने के बाद minus thirty one upon six और यहाँ पे वन अपॉन टू मल्टीप्लाई करने पर हमको मिलता है minus thirty one upon twelve. ये हो गया हमारा दूसरा Rational Number. अभी हमारा जो आंसर आया था उसको लिए और हम किसको लेंगे, लास्ट वाले नंबर को, तो हमने ले लिया है, आइए minus twenty three upon six इसको लिए प्लस करेंगे हम माइनस नाइनटीन अपॉन क्या है हमारे पास थ्री, और फिर इसको हम डिवाइड करेंगे टू से। तो चलिए हमको ये क्या मिलता है, तो अभी देखिए हम क्या करेंगे ना, एलसीएम लेंगे। तो एलसीएम तो सिक्स आ गया, अब सिक्स एलसीएम आ गया, यहाँ से सिक्स है तो सिक्स से डिवाइड किए वन, वन से यहाँ पे twenty three, minus plus minus, और यहाँ पे थ्री से डिवाइड किए सिक्स को टू, टू से नाइनटीन को मल्टीप्लाई किए थर्टी एट माइनस में। ओके, यहाँ पे हमने मल्टीप्लाई किया और इसका ले लिया रेसिप्रोकल। दोनों को ऐड कर लेते हैं तो एट और थ्री हमारा इलेवन, थ्री और टू फाइव और वन कैरी हुआ था सिक्स, दैट इज सिक्सटी वन। ये माइनस में आएगा, यहाँ पे डिवाइड में सिक्स रहेगा, मल्टीप्लाइड बाय हाफ। ये क्या आ गया minus sixty one upon twelve. तो ये हमारा हो गया तीसरा Rational Number. ओके, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, फिर से हम ऐड करेंगे वन अपॉन एट प्लस हम करेंगे माइनस फिफ्टीन अपॉन एट और फिर हम डिवाइड करेंगे किससे, टू से। ये हमको देगा यहाँ पे एलसीएम हमारा एट आने वाला है और आप देखिए यहाँ पे हमको मिलेगा प्लस वन और ये प्लस माइनस माइनस फिफ्टीन मिल जाएगा और हमने डिवाइड किया किससे, टू से, तो हमको यहाँ पे मिल रहा है माइनस फोर्टीन अपॉन एट और डिवाइड को मल्टीप्लाई में किए और इसका लिए रेसिप्रोकल, तो यहाँ पे ये टू से कैंसिल हो जाएगा फोर्टीन सेवन टाइम्स में, तो हमारा यहाँ पे आंसर क्या आएगा, आंसर आएगा माइनस सेवन अपॉन एट। ये पहला Rational Number हो गया। अब इसी तरह से हम इसके साथ और इसके साथ लेंगे, फिर इसके साथ और इसके साथ लेंगे। ओके, और यहाँ पे दूसरा और तीसरा निकालेंगे। तो हम पहले अभी ले लेते हैं minus seven upon eight and one upon eight, इसके साथ लेते हैं। तो हम दोनों को क्या करेंगे, ऐड कर लेते हैं। ओके, और इसको हम टू से कर लेते हैं डिवाइड, डिवाइड बाई टू। ये हमको क्या देगा, एलसीएम तो हमारा एट ही आ रहा है, यहाँ पे माइनस सेवन प्लस वन हो जाएगा और हमने डिवाइड किया है टू से, तो यहाँ पे हमको मिल जाएगा माइनस सिक्स अपॉन एट और इसको हम मल्टीप्लाई में चेंज किए, इसका रेसिप्रोकल यहाँ से कैंसिल आउट हो रहा है, आप देख लीजिए टू से ये माइनस थ्री मिलेगा हमको और यहाँ पर हमको क्या मिल जाएगा माइनस थ्री अपॉन एट। ये तो हो गया हमारा दूसरा, ठीक है। अब हम तीसरा ले लेते हैं, हम लेंगे यहाँ पे माइनस सेवन अपॉन एट और इसको ऐड किए माइनस फिफ्टीन अपॉन एट के साथ और डिवाइड किए टू से, तो हमको क्या मिलेगा, यहाँ पे फिर से हमारा एलसीएम एट और ये हो गया हमारे पास माइनस सेवन माइनस फिफ्टीन और इसको हमने डिवाइड किया टू से, तो यहाँ पे दोनों सेम साइन है तो हमारा ऐड हो जाएगा that is minus twenty two upon eight और इसको हम मल्टीपल में चेंज किए और इसका ले लिए रेसिप्रोकल। फिर हम देखिए यहाँ पे टू से डिवाइड करेंगे तो ये हमारा माइनस इलेवन, अब मल्टीप्लाई कर लेता हूँ तो क्या आता है माइनस इलेवन अपॉन एट। इस तरह से हमारा ये तीसरा Rational Number निकल जाता है। ओके, तो क्वेश्चन नंबर फोर भी सेम ही है यहाँ पे, लेकिन क्या कहा गया ना, फाइव Rational Numbers को निकालने हैं हमको। ओके, तो ये देखिए minus four upon seven and इसका लिया गया absolute value minus four upon seven का, और यहाँ पे है minus three minus eight upon three and minus eight upon three इसका एब्सोल्यूट वैल्यू। तो दोनों आपका सेम बनेगा। मैं एक कोई भी बना देता हूँ, मैं एक बना देता हूँ फर्स्ट नंबर का, सेकेंड नंबर आप बना लेंगे। ओके, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे ना, हमको यहाँ पे जो दिया हुआ है माइनस फोर अपॉन सेवन, इसका एब्सोल्यूट वैल्यू हम लिख लेते हैं। ये क्या आता है, फोर अपॉन सेवन। ओके, अब हम क्या करेंगे, minus four upon seven and four upon seven के बीच निकालेंगे Rational Number. तो थोड़ा सा हम आपको बताना चाहेंगे नंबर लाइन के बारे में। ये देखिए नंबर लाइन में बीच में जीरो हुआ करता है, ठीक है, और बाईं ओर नेगेटिव होता है और दाईं ओर पॉजिटिव होता है। तो चूंकि ये नेगेटिव नंबर है तो ये आपका बाईं ओर आएगा, मान लेते हैं कि यहाँ पे आता है, और ये आपका पॉजिटिव दे रहा है, देख लीजिए। ओके, तो ये पॉजिटिव दे रहा है तो ये आपका यहाँ पर होगा, ये फोर अपॉन सेवन है ना, तो ये इधर होगा। ओके, आपने समझ, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, modulus of minus four upon seven that is four upon seven, ये यहाँ पर होगा। क्लियर। अब हम क्या करेंगे, हम इन दोनों के बीच में Rational Number निकालेंगे। तो जीरो तो हमको मिल गया, जीरो एक Rational Number है तो जीरो हमारा पहला आंसर हो जाता है, लेकिन हम यहाँ पे बना के दिखा देंगे। आइए हम सॉल्व कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे नोट करेंगे Rational Number between minus four upon seven and four upon seven, चूँकि ये हमारा पॉजिटिव वैल्यू है। अब हमको Rational Number चाहिए तो हम क्या करेंगे, दोनों को ऐड करेंगे। तो माइनस फोर अपॉन सेवन को हमने ऐड किया किसके साथ, फोर अपॉन सेवन के साथ, और हम टू से कर लेंगे डिवाइड। यही ना हमारा प्रोसेस है। अब देखिए हमारा सेम नंबर है, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव, तो जीरो देगा, हम लोग जानते हैं, लेकिन करके दिखा देते हैं। ओके, माइनस फोर प्लस फोर और यहाँ पे डिवाइड किया गया टू से, ये हमको जीरो अपॉन सेवन और यहाँ पे मल्टीप्लाई में चेंज कर लिए और रेसिप्रोकल, तो जीरो अपॉन सेवन जीरो, और जीरो को किसी से भी मल्टीप्लाई किए तो जीरो मिलेगा। तो हमारा पहला आंसर आ गया, एक Rational Number हमको मिल गया जीरो। ओके, अब हम क्या करेंगे, हम इन दोनों के बीच में Rational Number निकालेंगे और इसके बीच भी Rational Number निकालेंगे। तो इसके बीच हम लेंगे माइनस फोर अपॉन सेवन और जीरो, इसके बीच में हमको यहाँ पे मिल जाएगा। ओके, तो आइए हम नोट कर लेते हैं, और इन दोनों के बीच यानी जीरो और फोर अपॉन सेवन के बीच लेंगे तो यहाँ पे मिल जाएगा। क्लियर। तो अभी हम निकाल लेते हैं minus four upon seven and zero के बीच। तो हमको क्या करना पड़ेगा, दोनों को ऐड करना पड़ेगा। ओके, तो माइनस फोर अपॉन सेवन को हमने ऐड किया जीरो के साथ और डिवाइड कर लिया टू से, तो जीरो को किसी में भी ऐड करेंगे तो नो चेंज, वो नंबर सेम आ जाता है। तो जीरो को ऐड किए माइनस फोर अपॉन सेवन से तो minus four upon seven, divide को हमने मल्टीप्लाई में चेंज किया और इसका ले लिया रेसिप्रोकल। यहाँ से आप देखिए टू से ये फोर कैंसिल हो जाएगा, माइनस टू मिलेगा। मल्टीप्लाई करने पर हमको क्या मिल जाएगा, माइनस टू अपॉन सेवन। ये हमारा हो गया दूसरा आंसर। तो यहाँ पर हमको मिल गया माइनस टू अपॉन सेवन। अब हम लेते हैं फोर अपॉन सेवन और जीरो के बीच लेते हैं। आइए यहाँ पे लिखेंगे, है ना, नेक्स्ट मैं यहाँ पे लिखता हूँ। फिर से हम दोनों को ऐड करेंगे तो four upon seven plus zero किए और इसको हम डिवाइड कर देते हैं टू से, ठीक है। तो जीरो को किसी में भी ऐड किए तो सेम नंबर मिलेगा और डिवाइड को हम मल्टीप्लाई में चेंज किए और इसका रेसिप्रोकल। यहाँ पे फिर से हमारा टू से ये फोर कैंसिल हो जाएगा, टू टाइम्स में तो हमको क्या मिल जाएगा यहाँ पे टू वन जा टू अपॉन सेवन, ये हो गया हमारा तीसरा, जो कि हमको यहाँ पे मिल जाता है टू अपॉन सेवन। ओके, तो हमने देखा minus two upon seven zero और two upon seven three rational number मिल गए। अब हमको और भी Rational Number चाहिए दो, है ना। तो अब हम क्या करेंगे, अब लेंगे ये माइनस टू अपॉन सेवन और जीरो, इसके बीच हम निकालते हैं तो हमको यहाँ पे मिल जाएगा, और जीरो और टू अपॉन सेवन इसके बीच निकालते हैं तो हमको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो आइए हम कर लेते हैं। अभी लिखेंगे minus two upon seven and zero के बीच, तो आइए हम यहाँ पे नोट कर लेंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे minus two upon seven plus zero और इसको हम डिवाइड किए टू से, तो अभी हमको जीरो ऐड किए तो क्या मिल गया, सेम मिलेगा, और डिवाइड को मल्टीप्लाई में और रेसिप्रोकल। अब टू से टू कैंसिल, यहाँ पे माइनस वन और ये हमको मिल जाता है minus one upon minus one upon seven, ये हो गया फोर्थ। और इसी तरह से हमको फिफ्थ भी मिल जाएगा। हम यहाँ पे टू अपॉन सेवन लिए और जीरो ऐड किए और डिवाइड किए टू से, तो ये हमको टू अपॉन सेवन डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज किए, इसका रेसिप्रोकल टू से टू कैंसिल, ये हमको वन अपॉन सेवन मिल गया। तो टोटल फाइव Rational Number आ गए, हम सभी को यहाँ पे नोट कर लेते हैं। तो ये हमारा हो गया जीरो, जो कि हमारा पहला Rational Number था। ओके, यहाँ पर फिर हमने लिया माइनस टू अपॉन सेवन, फिर टू अपॉन सेवन, फिर माइनस वन अपॉन सेवन, फिर वन अपॉन सेवन। तो ये हमारे हो गए टोटल फाइव Rational Number, जो कि हमारा फाइनल आंसर हो जाता है। तो यहाँ पे सेम हमारा बनेगा क्वेश्चन नंबर सेकेंड। ओके, तो ये आप खुद से बना लेंगे। ओके, ये आपके लिए होमवर्क रहा। तो यहाँ पे हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया Worksheet 6 के सारे questions को। So I hope this video lesson is helpful for you. So like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon to get the notification of upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.